तो आगे तो इस्टुएंट्स क्वेश्चन कह रहा है कि water does not wet on wet an oily glass because ठीक है देखो जब तुम घर पे खाना खाते हो और थोड़ा सा oily खाना खालो उसके बाद जो प्लेट है उसको धोने के लिए जाओ और सिर्फ पानी डालके धो दो तो तुम देखो कि वह अच्छे साफ न डिस्वाशर यूज करना पड़ता है ज्वीम जेली इसे भी उच करना पड़ता है तो एक्चुल में question उसी तरह से कुछ related है कि water does not wet on oily glass बने कोई glass का बरतन है और इसके उपर में oil लगा हुआ है पानी डालके धो रहे है साफी नहीं हो रहे है क्यों ऐसा हो रहे है ऐसा इसल molecules के बीच में लगता है और एक adhesive force समझना पड़ेगा जो different molecules के बीच में लगता है जैसे फेबीकल देखे हो फेबीकल का डबा उसके उपर में लिखा रहता है adhesive तो उसका काम यह होता है कि जैसे यह एक लकडी का plank है और यह एक लकडी का plank है इन दोनों का आपस में चिपकाना है बीच में फेबीकल हम लोग डेलते हैं एक layer of favicle इधर चिपक जाता है और हम लोग ऐसा लगता है कि लकडी आपस में चिपक गये हैं तो यहाँ पर जो चिपका है वो actual में Fabicol का एक molecule और लकडी का एक molecule Fabicol का एक molecule लकडी का एक molecule तो ये दोनों के बीच का जो force है वो adhesive force है इसलिए तुम देखना Fabicol के डबबा पर लिखाना था adhesive ठीक है तो adhesive force वो force होता है जो different molecules के बीच में लगता है ओके तो जब हम यहाँ पर देखेंगे तो oil और water इसके बीच का force को हम क्या बोलेंगे adhesive force वही अगर हम देखेंगे water water तो water water के जो बीच का force होगा उसको बोलेंगे cohesive force अब simple सा region ये है कि जब glass के surface पे oil पड़ा हुआ है अगर glass के surface पे oil पड़ा हुआ है तो पानी तुम इसमें डाल रहे हो तो पानी और पानी के बीच का molecule का force ज़्यादा है as compared to oil और पानी के बीच के molecule का force तो इसकी वज़े से तुमारा option number इसमें जो है I think ये वाला D जो है सही होना चाहिए तो I hope आप एक question समझ पाएंगे cohesive force of water is greater than the adhesive force between water and oil मॉदोल आपल previously been मॉदोल आपिछ बीच है